ही गाईज वीटम बैक टो माय चैनल ताजा किचिन आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही घसता पफफ पैटी समोसा साथ में थोड़ी सी निमकी भी बनाएंगे इस रेसिपी को बनाना बहुत ही असान है बहुत ही घस्ते समोसे बंद के तयार होते हैं तो चलिए बिना देर किये वे इसकी रेसिपी हम शुरू करते हैं सबसे पहले हम पफ पैटी का आठा लगा लेते हैं यहाँ पर मैंने एक कप मैदा लिया है और उसमें वन टीस्पून अजवाइन डाला है अजवाइन को हम इस तरह से थोड़ा मसल के डालेंगे इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है इसके बाद इसमें हम वन टीस्पून नमक डालेंगे और यहाँ पर देखे मैंने घी को अच्छे से मेल्ट कर लिया है और यहाँ पर फो टीस्पून घी हम इस आटे में एड़ कर देंगे अब इन सब को हम अच्छे से मिला लेंगे मिलाने के बाद इसमें हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी आड़ करके इसका एक सौप्ट आटा बना करके रेडी कर लेंगे अब यहाँ पे हम अपने पफ पैटी की फिलिंग बनाते हैं एक कड़ाई में मैंने दो चमच तेल आड़ किया है और साथी वन टीस्पून जीरा आड़ कर लिया है इसके बाद यहाँ पे मैंने वन टीबल स्पून जिंजर गालिक का पेस्ट आड़ किया है और इसको हम तब तक भूनेंगे जब तक की अद्रक लेसन का कचपन ना निकल जाए इसके बाद इसमें 1.4 टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे 1.4 टीस्पून रेडचिली पाउडर डालेंगे और इसको भी एक बफिड अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे अब इसके बार मैंने यहाँ पर 3-4 आलू को उबाल की अच्छे से मैश कर लिया था और उसके बाद इसको हम इस मिक्षर में एड़ कर देंगे धान रहे आप यहाँ पर ठंडे आलू को यूज करें गरम आलू इसमें बिलकुल भी ना डालें इसके बाद इसमें यहाँ पर फिर हम 1.5 टीस्पून नमक अड़ कर देंगे और साथी 1.4 टीस्पून गरम मसाला और 1.4 टीस्पून अमचूर पाउडर और एक बार फिर इन सब को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद यहाँ पर मैंने 1.4 कप वॉयल मटर भी इसमें अड़ किया है और साथी थोड़े से धन्या पता भी इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इसका अब इन सब को मच्छे से मिक्स कर लेंगे और यह देखिए हमारा मिक्षर बंद के रेडी हो गया है अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके एक स्मूद पेस बना करके रेडी कर लेंगे और यह देखिए हमारा स्मूद पेस बन करके रेडी हो गया है अब इसके बाद हम एक क्लीन स्लैप पे थोड़ा सा आंटा डस कर लेंगे और हमने जो डो तयार किया था एक बाद फि इसमें से हम एक लोई लेंगे और इसको ऐसे रोटी की तरह बेल लेंगे यहां पर हमें एकदम पतली रोटी ही बनानी है इसकी मोटा यह बिल्कुल भी ना रहे अब इसी तरीके से हमने अपने सारे रोटियों को बेल लिया है अब फिर हम एक रोटी को लेंगे और उसके उप आप इस मिक्षर को लगाने में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें अब इसी तरह से हम अपनी पूरी छे लेयर को त्यार कर लेंगे उसके बाद एक बेलन की हेल्प से इसको हम ऐसे लंबा सा बेल लेंगे और बेलने के बाद अपना बचावा कॉंप्लोर का मिक्षर इवनली इस देखिए धरे करके इसको मैं जिस तरह के से फोल्ड कर रही हूं बिल्कुल उसी तरह आप इसको फॉलो करें अब इसको पूरा ऐसा फोल्ड करने के बाद इस तरह से आप गोल गुमाएं तक इसके अंदर के सारी एर बबल्स निकल जाएं और उसके बाद अब यहां पे दे है बस इसी साइस को लेकर के आपको इसे एकुल पार्ट में डिवाइड कर लेना है आप देख सकते हैं कितनी पॉफेक्ट लेरिंग आई है इसकी अब आप यहां पे ध्यान से देखिएगा अब इस लोई को मैं किस तरीके से तेड़ा प्रेस कर रही हूं इसको हमको में बनाना है क्योंकि हम ट्रेंगुलर पैटी इस वहाँ इसकी संथे हम इसका स्क्वर शेब बनाएंगे हम इसकी साइड में रग देंगे और बात में इससे पर से कवर कर लेंगे और इनके साइड को अच्छे से प्रेस करेंगे यह बहुत इंपॉर्टन स्टेप है आप इसको अच्छे से साइड को प्रेस करें दबाग के रखें ताकि यह फ्राई होते वग बिल्कुल भी ना खुलें अब यह देखिए हमारे पॉफ पैटी फ्राइ होने के लिए बिल्कुल रडी है इसी तरह से हम अपने सारे च्छ nee कर लिंग कर लेगे अब यहांप मैंने कठे में तेल गरम कर लिया है और अपने इपconnectी समोसे को एक दम लो फ्लेम पर हम तलेंगे आप यहां लो फ्लेम ही रखें तब आप देख सकेंगे इसकी कितनी बढ़िया सी लेर्स खुल कर आएंगी आप देख सकते हैं दोनों तरफ प्राय होने के बाद कितनी बढ़िया पफ पैटी बनके रेडी हो गई है अब यहां पर हमारे जो साइड्स पचेते उनको भी हम लो फ्लेम पर कि बिल्कुल रेडी हो चुकी आप इन पफ पैटी और निम्की को ओए फ्रायर में भी बना सकते हैं बहुती खस्ता क्रंची से निम्की बनके तयार है हमारे अब यहां पर हमारे जो पफ पैटी समय से इनका भी टेक्शरा पंदर से देखिगा कितनी बड़िया खुबसूर जरूर करिएगा